एग्जामपल लंबर 5, ठीक है, एंथियर्टिका, आपको इसको simplest form में convert करणा है, tan inverse of cosx upon 1-sinx, cosx upon 1-sinx, ठीक है, ध्यान रखे, again मैं आपको कह रहा हूँ, यह चीजे काफी helpful है, जब हम इसका differentiation करेंगे इस type के function को, जब इस type के function को हम integrate करेंगे, तो काफी helpful रहेगा, जो अभी हम यहाँ पर यह study करें, ठीके, बले सी सिर्टाइबस में हड गया है इसका कुछ पाट, लेकिन आपको फिर भी आना चाहिए, तो इसलिए मैं आपको यही study करा रहा हूँ, ठीके स्टार्ट करते हैं, ठीके solution, tan inverse, ठीको, cos x की जगे आप यह लिख सकते हो, cos square x by 2, minus sin square x by 2, ठीके, cos 2 theta के formula से, ठीके, cos 2 theta के formula से, ठीके, और इस पहले sin x की जगे मैं आपको लिखता हूँ, इस sin x की जगे आप लिख सकते हो, minus 2 sin x by 2, cos x by 2, ठीके, minus 2 sin x by 2, cos x by 2, अच्छा, यहाँ एक condition और दे रखी, जो x है, वो आपका बलाए कर रहा है, minus 3 pi by 2 से pi by 2, x आपका लाए कर रहा है, minus 3 pi by 2 से pi by 2, और इस 1 को आप लिख सकते हो, sin square x by 2, plus cos square x by 2, उससे होगा क्या, जो आपका denominator है, वो perfect square बन जाएगा, आपका denominator क्या हुआ, perfect square बन जाएगा, उससे यह चीज हमें बहुत easy helpful करेगी, ठीक है, बहुत help करेगी, तो यह देखिए, आपका यह क्या होगे, tan inverse, ठीक है, उपर तो देखो, a square minus b square से मैं क्लिक देता हूँ, cos x by 2, minus sin x by 2, into cos x by 2, और plus sin x by 2, और नीचे आप देखिए, क्या बन जाएगा, यह, cos x by 2, minus sin x by 2 का whole square, ठीक है, यह क्या बन गया, cos x by 2, minus sin x by 2 का whole square, अब देखिए, एक power से एक power cancel out, अब आपके पास क्या बचा, cos x by 2, plus sin x by 2, और यह this, अब आप यहां से क्या करोगे, tan inverse, आपके पास क्या बचेगा, खाली, tan inverse, देखिए, इस बन को में क्या है, लिख सकता हूँ, answer है, tan pi by 4, और plus tan x by 2, और 1 minus, यह जो नीचे, tan x by 2 है, इसको मैं लिख दूँगा, इसके साथ मैं मालूँ, 1 multiply में, किसी भी चीज को multiply है, 1 से multiply करने में कोई effect नहीं होता, तो मैंने इसके multiply में लिख दिया, tan pi by 4, योगी tan pi by 4 क्या होता है, 1, सबसे पहले मैंने cos x को लिखा, cos x square by 2 minus sin square by 2, मैंने cos 2 theta की identity apply करी, नीचे मैंने 1 को लिखा, sin square x by 2 plus cos square x by 2, ओके, और फिर उससे मैंने क्या किया, और इस sin x में मैंने sin 2 theta की identity apply करी, और मैंने इसको लिख दिया, 2 sin x by 2 cos x by 2, ठीक है, अब उपर a square minus b square apply किया, तो इस a plus b into a minus b, और नीचे a minus b whole square बन गया, तो a x से a power कट गई, cancel out हो गई है, ठीक है, और यह आ जाएगा 1 plus tan x by 2, ठीक है, 1 minus tan x by 2, tan inverse, ठीक है, tan inverse tan pi by 4 plus x by 2, 1 minus tan x by 2 plus tan pi by 4, ठीक है, अब देखे, अंदर जो यह photo बन गई है, यह बन गई है, आपके 10 pi by 4 plus x by 2, अंदर जो photo बन गई है, वो क्या बन गई है, 10 pi by 4 plus x by 2, तो यह देखे है, tan inverse, 10, यह आपका हो गई है, बटा, pi by 4 plus x by 2, तो tan inverse से tan remove हो जाएगा, तो आपके पास खाली रहेगा, pi by 4 plus x by 2, अब आप देखे, जब हमारे पास यह condition आ गई, तो अब चीजों को इसको differentiate करना, इसको integrate करना, हमारे पास कितना easy है, तो इसलिए यह portion काफी helpful है, काफी help करेगा आपको, ठीक है, काफी help करेगा, जब आप integrate करोगे यह चीजों को differentiate करोगे, ठीक है, next example है, example 7 है, example 7 है, tan inverse x, यह आपको proof करना है, tan inverse x plus tan inverse 2x upon 1 minus x square is equals to tan inverse 3x minus x cube divided by 1 minus 3x square, condition तो हमेशा होती है, satisfy, mod x less than 1 by root 3, त्यान रखिए, पता है, यह डिरेक्टी कोशन, इंजीनिरिंग के एक्जाम जेई में में, इंजीनिरिंग के एक्जाम के बात कराऊ, यह कोशन डिरेक्टी जेई में में पूछा गया है, 2015 में, डिरेक्टी पूछा गया, डिरेक्टी जेई में में, ठीके, सीधा-सीधा कोशन आया था, आपको यह दे दिया था, और आपको बताना था, यह किसके एकोल होगा, तो यह वाला अंसर था, ठीके, तो LHS हम स्टार्ट करते, और मैं अपलाय करता हूँ, tan inverse x plus tan inverse y के, tan inverse x plus tan inverse y होगा, तो tan inverse x plus 2x upon 1 minus x square, divided by 1 minus x into 2x upon 1 minus x square, ठीके, tan inverse x plus tan inverse y ka formula apply कर दिया, tan inverse x plus y upon 1 minus x y, तो यह हो जाएगा देखो tan inverse LCM हो जाएगा यह x minus x square sorry x minus x cube x minus x cube plus 2x और denominator में numerator का जो denominator है और denominator का जो denominator 1 minus x square cancel out हो जाएगा और यह यहाँ पर 1 minus x square और minus 2x square तो देखे आप result आगया आपके पास यहाँ आगया tan inverse ठीक है 3x minus x cube upon 1 minus 3x square बहुत easy चीज़ अगर आप substitution अगर आप apply कर लेंगे आपको कहीं दिक्कत नी आएगी कोई कहीं कोई दिक्कत नी आएगी इस chapter की इंपोर्टेंट चीजी यही है इंपोर्टेंट बाते यही है ठीक है इंपोर्टेंट चीजी यही है कि आपको simplify करना आना चीए ठीक है और वो हमारी help करेंगी integrate और differentiate करने में इंपल सा कोशन था हमने डारेक्ट फॉर्मूला अप्लाए कर रहा और हम आपर रिजल्ट आगे और कुछ नहीं है लाओ प्ल में दिसकर नहीं है जैसा एक्सेस तु पॉंट वह रहू है इस्टमट पेंगा मैं चोशन लाओग्सनड लेशे रख ठीक है करने में कर दिंप द॥ ऱंठरेट करना है आखाए प्र अधोगे जोटित दुटेट करने में शोप्लिय। इस इफ्रेंशियर्ट दिस इफ्रेंशियर्ट दिस कि कि देखे सलुशन स्टार्ट करते है यह आपको दे रहा टैन इन्वस रूट अब आप इदर ध्यान दो आपको कॉस के बारे में पता होना चीμη हम दो वे से लिख सकते है तू कॉस इसक्वेरे एक सदॉ एक्स वाय टू-1 और एक हम कॉस इसको लिख सकते हैं 1-2. कॉस तू कॉस इसक्वेरे एक्सवेरे 21-2. सांनस्य इसक्वेरे destin. ठीक है न मैंनिनस कॉस इसक्व कॉम 2 cos2 x by 2 minus 1, तो आप यहां से देखे, 1 plus cosx हमें मिल जाएगा, 2 cos2 x by 2, ओके, और यहां से 1 minus cosx हमें मिल जाएगा, 2 sin2 x by 2, तो आप देखे, 1 minus cosx की जगे तो हमने लिख दिया, 2 sin2 x by 2, और 1 plus cosx की जगे हमने लिख दिया, 2 cos2 x by 2, अब 2 से 2 एक एंसल आउट हो गया, त यह होगे- tan inverse, sin xy2 upon cos xy2, it is tan xy2, tan inverse of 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 tan xy2. तो tan inverse से time remove हो गया, यह आपके पास आगया xy2. तो अक arquकच सीज़े, फिंगस सेहना निई एज जाना इस आपके पास इसी है, बट आपको एक चीज को different कर रहे थे और एक आप इस चीज को differentiate कर रहे थे लेकिन दोनों same things हैं तो इसका differentiate अगर आप इतना लंबा भी solve करते तो भी आपको problem होती इससे बढ़ी आप इसको differentiate करें ना तो इस chapter की help ही यही करेगी सबसे बड़ी बात इनकी properties की खास बात यह है आपको basic जो trigonometric formulas है जो 11th class में आपने study करें वो आपको आने ही चाहिए आने ही चाहिए आपको करेंगे चाहिए आपको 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 नेक्स कुष्चन अमबर टैंथ ठीक है? कुछिशन नमबर 10 थे आपका कुछिशन नमबर 10 था आपको दे रखा है आपको काई की सिंपलेस फॉर्म है तान इन्वर्स 3A स्क्वेर एक्स माइनस एक्स क्यूब डिवाइड डिवाइड बाइ एक्यूब माइनस 3A X स्क्वेर आपको कंडिशन दे रखी A greater than 0 और साथ में ये भी दे रखा है कि जो X होगा माइनस A upon root 3 से प्लस A upon root 3 में लाए करेगा और इसी चीज़ को इसी चीज़ को वो ऐसे भी लिख सकता है X is less than mod X is less than A by root 3 mod is less than A by root 3 क्योंकि A positive दे रखा है तो आप ऐसे लिख सकते हो root 3 positive होता ही है ठीक है आपको simplest form में convert करना है अगे तो आपको फिर सोचना पड़ेगा इस बात को feel लेना पड़ेगा देखे आप आपको बताता हूँ अंदर आप इस 10 inverse को थोड़ी दिर के लिए आप भूल जाओ तो खुशन है मैं X को put करेंगे 10 थीटा तो करेंगे लेकिन साथ साथ कुछ और भी लेना पड़ेगा तो X आएगा multiply में A 10 थीटा आप X को क्या करेंगे put A 10 थीटा तो पहली चीज़ यहां से X अपॉन A कित्ता आजाएगा बिटा 10 थीटा तो आपका थीटा कहां से क्या आजाएगा 10 inverse X अपॉन A यहां से आपका थीटा कित्ता आजाएगा 10 inverse X अपॉन A अब आप देखेंगे आप put करें बिटा 10 inverse 3 A square हमारे पास था X की जगे हमने A tan theta हमने और put किया minus A tan theta का whole cube divided by A cube minus 3A and A tan theta whole square जहां जहाँ X था वहां हमने A tan theta substitute कर दिया अब आप देखो बेटा यहां भी A cube आरहा है, यहां भी A cube आरहा है, यहां भी A cube आरहा है सब जगे A cube आरहा है तो आपका एक काम तो हमें यह कर सकता है कि tan inverse numerator में से A cube कॉमल लेंगे तो देखे हैं आपके पास यह फोटो आईगी 3 tan theta minus tan cube theta और denominator में 1 minus 3 tan square theta ठीक है और denominator में से भी A cube कॉमल लिया A cube कॉमल लिया अब क्योंकि A कैं greater than 0 मैं आपको अगेन एक चीज़ बता रहा हूँ देखो एक important चीज़ सीख आप सकते हो आप अगर यह बोलता ना आपको condition नहीं दे रखे होती तो आप यहां काट नहीं सकते हो क्योंकि A 0 भी हो सकता है ठीक है लेकिन अभी उसे देखा है A positive है तो अगर A positive है हाँ यह कट सकता है तब क्योंकि denominator 0 नहीं होना चाहिए हमें condition दे रहा कि A 0 नहीं है तो इसलिए हमें आपके cancel out कर सकता है अब आप देखो यह photo क्या बन रही है 310 theta minus 10 cube theta upon 1 minus 10 square 3 10 square theta आपको यह सारे formulas clear होने चाहिए यह बाले देखो यह लिखा है ना 310 theta minus 10 cube theta upon 1 minus 3 10 square theta यह सारे फंडे बिटा आप लोगों को clear होने चाहिए तो देखो यह अंदर वाली क्या जो अंदर वाली कहानी थी यह क्या हो गई tan inverse of tan 3 theta tan inverse of tan 3 theta tan inverse ने tan एक दूसरे को remove करेंगे तो it is it is only 3 theta अब बिटा आपने theta तो माना था theta तो कोई question में है यह नहीं तो theta को हमने देखा कैसे में निकाला tan inverse तो यह आगया tan inverse x upon 1 तो things क्या हो गई देखो अब आप एक इसको differentiate करते थे और एक अब आप इसको differentiate करेंगे बरकि दोनों ही same चीज़ है दोनों ही same चीज़ है तो it is better कि हाँ हम इसको कर ले तो इसलिए यह chapter easy है simplest form में convert करने के लिए थाँ है समस्क्राइब आए वोप ही एकस्षी पिलीरॡ अगास तो पर नेक्स कैसा लेक्ट एक अपको वैल्यू फानद करण साथ। का फान्सों क वेल्यू ऌफ एमन्हें याथ टिका value of 10, 1 by 2, sin inverse 2x upon 1 plus x square plus cos inverse 1 minus y square upon 1 plus y square. Condition आपको दे रखिये, suitable ही आपके, mod x less than 1 है, y positive है and xy less than 1 है, mod x less than 1 है, y positive है और xy less than 1 है, तो स्टार्ट करते हैं सॉलिशन, देखे यह वाली कहानी है, यह हम जानते है, tan inverse 2, देखे, आप देखे, यह प्रिवियस में आई है, हमने कुछ ऐसा पढ़ा है कहीं, sin inverse के अंदर कहानी लिखी हुई है, ठीक है, देखे, यह ऐसा, यह आपका होगा 2 tan inverse x, और cos inverse 1 minus y square upon 1 plus y square, यह आपका होजाएगा 2 tan inverse y, यह आप लोगों ने direct formula पढ़ रहा है, आपको डेरेक्ट ही आपको यूज करना है, डेरेक्ट ही आस्क यूज करना है, ठीक है, तो बेटा देखे, कित्ता होगे, 10, half, two tan inverse x plus two tan inverse y. अब लेका चैनसल आपका यूज कर देगे, तो यह रहांटnya है तो यह होजाएगा 10 of tan inverse x plus 10 inverse y. अब आप फार्बवल अंडर अप्लाइ कर दे, अब आप फार्मॉल अंडर अप्लाइ कर देजयो, तो 10 inverse x plus 10 is of icon formula अप्लाई करेंगे तो it is 10 of 10 inverse x plus y upon 1 minus xy ठीक है 10 inverse 10 remove हो गया तो it is x plus y upon 1 minus xy करेंगे लाग जाई स्वाइब हो लागा टे लागा झालाजा करेंगे लिए झाल झाल झाल